ॿ टे नींगरियूं चांदनीअ में पतण, लथियूं अप्सराऊं सिजावल में ॼण। सितारनि भरे उभ हेठां न सुम्ह, सितारा ॾिसी यादि ईंदुई सॼण। पिरीअ जे पखे में वञी थो अयाज़, टिड़ी आहे टांगुर ॿ टे फूल खण। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सिंधी ॿोलीअ जे अज़ीम शाइर शेख अयाज़ जे जन्म खे ख़ैर सां सौ साल पूरा थिया आहिनि। शेख अयाज़ जो सौहों जन्म ॾींहुं जिते मुख़्तलिफ़ इदारनि पारां शायान शान अंदाज़ में मल्हायो पियो वञे, उते पाकिस्तान टेलीविज़न कराची मरकज़ पिणु एहतमाम कयो आहे त सिंधी ॿोलीअ जे अज़ीम शाइर खे उन जे शान वटां ख़िराज पेश कयो वञे मुख़्तलिफ़ प्रोग्रामनि जी सूरत में। अदब संसार असांजो अदबी प्रोग्राम आहे ऐं हीउ अदब संसार जो ख़ासि शुमारो आहे जंहिंजो उनवान आहे वाटूं फुलनि छायूं। शेख अयाज़ जंहिं सिंधी शाइरीअ खे हिकु नओं रंग ॾिनो, नओं आवाज़, नओं अंदाज़, नओं लहजो, नओं आहंग ॾिनो, उन शेख अयाज़ जी अज़ीम ॾात खे भेटा ॾियण जे लाइ सिंधी ऐं उर्दू अदब सां लाॻापियल मोतबर महिमान, मुख़्तलिफ़ शख़्सियतूं जंहिंजो पंहिंजे पंहिंजे शोबे में नुमायां कमु थियल आहे, असां सां गॾु आहिनि। कहिड़ियूं शख़्सियतूं आहिनि असां साण जेके शेख अयाज़ खे पंहिंजनि ॻाल्हियुनि में यादि कंदियूं।
आम तौर पर मुझे आलमी शोहरत याफ्ता अदीब दानिश्वर डॉक्टर आलिया इमाम के नाम से याद किया जाता है। अज़ीज़ दोस्तों और साथियों, इस वक्त हम और आप उस अज़ीमुल मर्तबत हस्ती को उसके जश्न विलादत के मौके पर उसे झुककर सलाम पेश करने के लिए इकट्ठा हुए हैं, जिसके लिए सिर्फ एक जुमला काफ़ी है। ऊ दर मने मन दर्द चूबुए गुलाब अंदर, ऊ दर मने मन दर्दे चूबुए गुलाब अंदर। वो गुलाब की खुशबू की तरह हमारे और आपके वजूद में समा चुका है और खुशबू को किसी भी सूरत गुलाब से अलग नहीं किया जा सकता है।
अॼु ॿी मार्च आहे सिंध जे अज़ीम शाइर शेख अयाज़ जो जनम ॾींहुं। मुंहिंजे दोस्त शेख अयाज़ जो जनम ॾींहुं, हुनजे सौ साला जनम ते अचो त पीटीवी तरफ़ां गॾिजी असीं सभु गर्मजोशी सां इहो ॾींहुं मल्हायूं।
मैं हूँ डॉक्टर फ़ातिमा हसन और आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान टेलीविज़न स्टेशन पे, जहाँ हम अज़ीम शायर शेख अयाज़ की सौवीं सालगिरह मना रहे हैं। वो शेख अयाज़ जिन्होंने कहा था कि लफ्ज़ों की भी रूह होती है जो सदियों में इर्तिक़ा पज़ीर होती है।
माँ आहियाँ आदल सुमरो। निहायत ख़ुशी जी ॻाल्हि आहे त अज़ीम शाइर शेख अयाज़ जे सौ साला जनम ॾींहं जे हवाले सां पाकिस्तान टेलीविज़न कराची सेंटर पारां उन जे जनम ॾींहं जूं तक़रीबनि जी शुरूआत थी चुकी आहे। अचो त प्रोग्राम में शामिल थियूं।
माँ नूर अहमद मेमण आहियाँ। अॼु असां पाकिस्तान टेलीविज़न जे पारां बरे सग़ीर ऐं असांजी सिंध जे तमामु वॾे जीनियस ऐं ॾाहे ऐं शाइर साईं शेख अयाज़ जे सौ साला जश्न विलादत जे हवाले सां तक़रीबात जो आग़ाज़ थियो आहे ऐं असां उन में शरीक थिया आहियूं ऐं तव्हां दोस्त असां सां गॾु शरीक थियो उन प्रोग्राम में।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर फ़हीम शहनाज़ काज़मी। आज हम पीटीवी पाकिस्तान में शेख अयाज़ की सत साल तक जन्म तकरीबात के सिलसिले में हाज़िर हुए हैं और हम चाहते हैं कि ये तकरीबात मनाई जाएं, क्योंकि शेख अयाज़ हमारे सिंध के बर्रे सग़ीर के एक आफ़ाकी और एक इनकलाबी शायर हैं। उनका पैगाम सारी दुनिया तक पहुँचे। आज उनकी सत साल तकरीबात का आगाज़ है, तो आइए हम शरीक होने चलते हैं।
जी मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सिंधी ऐं उर्दू अदब सां लाॻापियल इहे मुख़्तलिफ़ महिमान पंहिंजनि पंहिंजनि शोबनि जा नुमायाँ शख़्सियतूं जिन जो कंहिं न कंहिं हवाले सां अयाज़ जे फ़िक्र सां, अयाज़ जे तख़य्युल सां, अयाज़ जे तफ़क्कुर सां ऐं अयाज़ सां ज़ाती वाबस्तगी जे हवाले सां ताल्लुक़ रहियो आहे। अॼु शेख अयाज़ जे हवाले सां पंहिंजे ख़यालनि जो इज़हार कंदा। माँ अॼोकी हिन मुख़्तसर पर इंतिहाई ख़ूबसूरत ऐं शायान शान तक़रीब या कचहरीअ जे शामिल महिमाननि माँ सभिनी सां ॻाल्हियूं कंदुसि ऐं अयाज़ खे पाण मुख़्तलिफ़ हवालनि में, छाकाणि त अयाज़ जी शख़्सियत जा कई हवाला आहिनि, उन जे अदबी कम जा कई आलीशान हवाला आहिनि ऐं असीं कोशिशि कंदासीं त थोरो थोरो अयाज़ खे संदसि शख़्सियत जे मुख़्तलिफ़ हवालनि जे आधार यादि करे सघूं। सभ खां पहिरियाँ यूसुफ शाहीन साहिब अव्हीं असां सां गॾु आहियो। नाज़रीन, यूसुफ शाहीन साहिब सिंधी ॿोलीअ जो तमामु सीनियर शाइर, शेख अयाज़ जो हमअसर दोस्त ऐं उन सां ज़ाती लाॻापो वरहियनि जो रहियो शेख अयाज़ सां। यूसुफ साहिब, शेख अयाज़ जो जनम ॾींहुं आहे, उन हवाले सां पाण गॾु थिया आहियूं। तव्हां शेख अयाज़ खे सिंधी ॿोलीअ जे हिकु वॾे शाइर जी हैसियत में कीअं था ॾिसो?
मूंखे त ख़ुशी बि आहे, फ़ख़ुरु बि आहे त अॼु मुंहिंजे दोस्त शेख़ अयाज़ असांजा असांजो साथी, असांजे सिंध जो वॾो शाइर, वीह सदीअ जो वॾो शाइर हो ऐं ख़ाली शाइर न हो, हू मुफ़क्किर बि हो। ऐं असां इलाही वॾो अरसो गॾु गुज़ारियोसीं।
सही।
टीह चालीह साल, पंजाह साल घटि में घटि जेको आहे सो गॾु रहियासीं। मूंखे फ़ख़ुरु आहे त हू असांजे अख़बार जो एडिटर थियो ऐं सहाफ़ती दुनिया में शेख साहब बरसात अख़बार जो
बरसात अख़बार जो एडिटर रहियो। एडिटर जी हैसियत सां यूसुफ साहब तव्हां कीअं ॾिठो अयाज़ साहब खे, उनजो जेको साथ रहियो तव्हां सां?
साईं हू बाक़ाइदे जीअं हिकिड़ी हू बिल्कुलु सुबुह जो टाइम ते ईंदो ऐं अचण सां एडिटोरियल रोज़ लिखंदो ऐं पोइ शेख साहब सां केतिरा माण्हू मिलण ईंदा, शेख साहब खे ॾिसण माण्हू केतिरा चाहींदा हुआ।
सही।
पोइ हुन सां कुझु डिस्टर्बेंस बि थींदो हो। पर हुन में हिकिड़ी जेको इहो मूंखां मुंहिंजो हिकिड़ो इंटरव्यू छपियो, उन में हिकिड़ो सवाल कयो वियो त तव्हां शेख साहब तव्हां सां गॾु हो, पोइ बरसात जो एडिटर थियो त तव्हांखे कहिड़ो लाभ, मतिलबु त हुन जेको त माँ चयो त भई शेख साहब त हाणे हिकिड़ो अज़ीम शाइर हो ऐं मूंखे फ़ख़ुरु आहे जो तव्हां जेको इहो लफ़्ज़ इस्तेमालु कयो था त हू असां वटि मुलाज़िम हो, त माँ माँ त चयो त असल में आउं पाण शेख अयाज़ जो मुलाज़िम हुअसि, सम्झे।
हम्म हम्म। वाह वाह।
हू हुनजी जेका हैसियत हुई ऐं असां छाकाणि वॾे अरसे सां असीं गॾु रहियासीं।
हम्म हम्म।
जेके नाताल जा टे टे महीना जॾहिं सखर में वकालत कंदो त टे टे महीना जेका मोकल थींदी उहा टई महीना हू कराची में अची मूंसां ई गॾु ईंदो।
हम्म।
सुबुह जो ॾहें बजे खां वठी शाम जो छहें बजे ताईं असीं गॾु हूंदा हुआसीं, सम्झे। ऐं शाइरी जो त हाणे हुन वॾो जहान जहान ख़लकियो। हुनजी जेका सभ खां वॾी जेका सुठी ॻाल्हि जेका आहे उहा इहा त शाह लतीफ़ खां पोइ शाह लतीफ़ असां वटि पहिरियों शाइर आहे जंहिं सिंध जी ॻाल्हि कई, जंहिं माण्हू जी ॻाल्हि कई, पोइ इश्क मोहबत जी बि ॻाल्हि कई।
हम्म हम्म।
इहे इहे हुआ उन में जेको आहे सो केतिरा किरदार। पर शाह खां पोइ जेको तव्हांखे जंहिं वॾे पैमाने ते सिंध जी ॻाल्हि कई या सिंध जे माण्हू जी ॻाल्हि कई, उहो शेख अयाज़ आहे।
हम्म।
ऐं हू जंहिं वक़्तु जंहिं दौर में हुन लिखणु शुरू कयो या ॻाल्हाइणु शुरू कयो, उहो तमामु ॾुखियो दौर हो, फ़ौजी दौर हो, मार्शलाउनि जा दौर हुआ। सिंध जो जेको आहे सो लफ़्ज़ नथे खणी सघियो जेको शेख साहब जो जुमलो त सिंध जो नांउ खयो ॼण कारीअर ते पेर पियो।
ڪاريئر تي پير پيو. جي.
त इहा सूरत हुई उन में जेको आहे सो बहरहाल हू मुसलसल लिखंदो रहियो ऐं
यकीनन साईं शेख अयाज़ जीअं तव्हां चयो त लतीफ़ साईं जो जेको आहे फ़िक्री ऐं फ़नी तसलसुल आहे। लतीफ़ साईं जेके घाड़ेटा ॾिना, वाई ऐं बैत जेको जंहिं मकाम ते लतीफ़ साईं पहुचायो, अयाज़ उनखे अॻिते वधायो ऐं पंहिंजे अंदाज़ सां उन फ़िक्र खे हा
हा यस यस हुनजो पंहिंजो अंदाज़ हो शेख साहब जी पंहिंजो अंदाज़ हो। वाई शेख साहब जो जेको नसर आहे उहो बि शाइरी जेतिरो ॻरो आहे।
इंतिहाई अहम अहम मौज़ू आहे शेख अयाज़।
इहो इहो जेका हिकिड़ी ख़ासि ॻाल्हि जेका आहे त शाह शेख अयाज़ जी न सिर्फ़ शाइरी वॾी शाइरी हुई पर हुनजो नसर बि वॾो हो। नसर जी हुन जी लिखणी जेका आहे असां मुंहिंजा इहे सभु दोस्त हूंदा हुआ क़मर शहबाज़ ताज बलोच इहे सभु दोस्त मूंसां असां गॾु थींदा हुआ।
शेख अयाज़ जो नसर साईं वरी मुख़्तलिफ़ हिसनि में विरायल आहे, उहो तहक़ीक़ी अदब बि आहे, तनक़ीदी अदब बि आहे, उन जो जेके यादगिरियूं आहिनि उहो इलाही तमामु ज़ख़ीम। इन मौज़ू ते पाण ॻाल्हाईंदासीं। तो फ़ातिमा हसन साहिबा, हम आपसे ये पूछना चाहेंगे कि शेख अयाज़ की जो उर्दू शायरी है, आ, एक कारी की हैसियत से, एक नाक़िद की हैसियत से या एक मुहक़्क़िक़ की हैसियत से आप उस उर्दू शेख अयाज़ की जो उर्दू शायरी है उसका क्या मकाम बनता है उर्दू शायरी में ओवरऑल जो आप पढ़ रही हैं या देख रही हैं, तो इसमें शेख अयाज़ की शायरी को फ़िक्री हवाले से, फ़नी हवाले से आप किस मकाम पर देखती हैं?
जेका
अपने हमअसर और अपने अहद के शोरा से कहीं भी कमतर नहीं है, क्योंकि अब हम बात कर रहे हैं उनकी सवी सालगिरह के मौके पर, तो जब हम उस अहद की तरफ देखते हैं, वो दौर, तो वो उर्दू शायरी का जो रिवायत से तरक्की पसंदी की तरफ मराजियत का दौर था।
वाह। हम्म हम्म। सही सही।
और हम जब शेख अयाज़ का कलाम पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि वही रवैया जो उस अहद का था और जिसमें उस अहद के शोरा लिख रहे थे, उसी अंदाज़ में उन्होंने भी लिखा और कहीं मुख्तलिफ़ नहीं है।
हम्म हम्म। सही।
मुख्तलिफ़ हो कैसे सकते थे? उन्होंने तो गालिब को हिफ्ज़ कर रखा था और अपनी शायरी की इब्तिदा उर्दू से की, अगरचे उनकी मादरी ज़बान सिंधी थी, लेकिन शायरी की Takhleeq में तो उनकी मादरी ज़बान उर्दू बन गई, क्योंकि वो गालिब क्या ही मिसरा है ना, बुए गुल नाले दिल दूध चिराग़ महफ़िल, जो तेरी बज़्म से निकला सो परीशा निकला।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। वाह। हाँ।
तो उन्होंने उसी से अपने जो उनका मजमुआ कलाम था उसका उन्वान भी, उसका टाइटल भी यही है, बुए गुल नाले दिल।
जी हाँ, जी हाँ।
तो इससे अंदाज़ा होता है कि उर्दू शायरी को उन्होंने अपनाया नहीं था, बल्कि उर्दू शायरी उनके अंदर से पनपी और उन्होंने उसको उसी मकाम पे लिखा जिस पर वो दूसरे हम असर लिख रहे थे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो हमें कहीं भी, बल्कि वो उनकी शायरी एक बहुत बड़ा इजाफ़ा है उर्दू अदब में। और उर्दू अदब की तारीख़ अगर हम लिख रहे हैं तो हम शेख अयाज़ को उससे निकाल कर नहीं लिख सकते, माइनस करके नहीं लिख सकते।
नहीं सकते। वाह, बिल्कुल बिल्कुल।
और फिर हम, आप देखिए ना, वो दौर भी क्या था। वो दौर ये था कि एक तारीख़ है सौ बरस की।
हम्म।
अब सिंध की तारीख़ आप देखें तो यहाँ पे हालांकि सिंधी ज़बान और रस्मुल ख़त अरबी था, लेकिन दरबारों की ज़बान फ़ारसी थी। और फिर एक तरफ खान वो हमारे आस्थाने थे जो हमारे उनके सूफ़ी शोरा के थे, और वहाँ पे अवामी शायरी, अवामियत से उसका राब्ता बन रहा था शायरी का।
सूफ़ी शोरा के हाँ। हम्म। सही।
दूसरी तरफ दरबार में फ़ारसी ज़बान थी और फ़ारसी के असरात पड़ रहे थे। तो शेख अयाज़ में हमें इन दोनों का बड़ा एक अच्छा इम्तिज़ाज उनकी शायरी में नज़र आता है। एक तरफ तो वो फ़ारसी तराकीब और फ़ारसी अल्फाज को जो उस वक्त का रिवाज था, दूसरी तरफ वो सिंधी और जो सूफ़ी शोरा थे उनके असरात के तहत वो ज़ायक़ा भी दे रहे थे उर्दू शायरी को, जो उस वक्त मुरव्वज नहीं था।
हम्म। हम्म।
अच्छा, मुरव्वज भी हम पूरा नहीं कह सकते, इसलिए कि हज़रत सचल सरमस्त ने, आप देखिए उनका दौर और मीर तकी मीर का दौर तकरीबन एक ही है, और हज़रत सचल सरमस्त ने उर्दू में शायरी की और रेख्ता लिखी।
हम्म।
तो ये उस वक्त इतना कंपार्टमेंट शोरा में नहीं था। जो भी अब फैज़ साहब की मादरी ज़बान
पंजाबी हाँ।
पंजाबी थी, इकबाल की मादरी ज़बान पंजाबी थी, और बहुत से शोरा की ज़बान कोई और थी, लेकिन उर्दू में वो शायरी कर रहे थे और अच्छी शायरी कर रहे थे।
हम्म।
तो हमें कहीं भी शेख अयाज़ अपनी शायरी में और हल्के नज़र भी नहीं आ सकते, इस वजह से कि उनका इल्म, वो नाबगा शख्सियत थे, उनकी इनका इतना उनकी नज़र थी शोरा पे, फ़ारसी के शोरा पे, उर्दू के क्लासिकी शोरा पे, सारी दुनिया के शोरा पे।
सही। हम्म। हम्म।
जब उनकी नसरी नज़्म का मैं तर्जुमा कर रही थी तो मैं हवाले देख रही थी कि किसके हवाले, किसका हवाला उन्होंने नहीं दिया है। मीरा बाई हो, मीरा जी हो, नून मीम राशिद हो, गालिब हो, मीर हो, या वहाँ पे निरोदा हो, या अपने सूफ़ी शोरा हों, जो भी हाफिज़ हों, तो सादी हों, तो वो सबका हवाला देते हैं, सबको उन्होंने पढ़ा हुआ था।
हम्म। हम्म।
फिर उनकी जो लफ्ज़ियात है उसमें हिंदी भी मौजूद है, उसमें फ़ारसी भी मौजूद है।
सही।
और जब तर्जुमा करने उठी तो मुझे बहुत ज़्यादा उनके जो अब मदद मिली वो उर्दू की लुग़त से मिली।
हम्म
इसकी वजह ये है कि वो असातीर असातीरी किरदार को भी लिखते हैं और असातीर से भी वाकिफ़ थे, तो हिंदी की वोकैबुलरी भी है, फ़ारसी की भी है, और वो सब कुछ जो कुछ उर्दू ज़बान की खूबी है वो उनकी शायरी में मौजूद है।
सही सही। हम्म हम्म।
और फिर उनका जो रवैया है, तख्लीक़ी रवैया है, एक छोटी सी नज़्म है उनकी, उसमें वो लिखते हैं कि हर लफ्ज़ की एक रूह होती है जो सदियों से इर्तिक़ा पज़ीर है। अब वो लफ्ज़ की रूह को पकड़ना, ये एक शायर का और रूह असर को अपनी दस्तरस में लाना है दरअसल।
सही। हम्म हम्म हम्म।
तो वो रूह असर से जुड़े हुए थे और इसका इजहार वो अपने रवैयों में कर भी रहे थे। वो अपने अहद के शोरा को भी, माजी के शोरा को भी, नौजवानों को, यानी हम तो उनके आगे बिल्कुल बच्चे थे, लेकिन वो हमें भी पढ़ते थे और हमारे बारे में भी अपनी राय वो लिखते थे।
हम्म सही। इस बात से याद आया मैडम कि शेख अयाज़ ने सिंधी के नौजवान जो शायर थे नब्बे की दहाई में, उनके एक मजमूए का मुफस्सिल एक दीबाचा लिखा, तकरीबन अस्सी नब्बे पेज का।
जी जी हाँ, चलिए जी।
और वो जो शाहकार किताब जो अभी तक मकबूल आम है पढ़ने वालों में, उसके पब्लिशर और हमारे सिंधी ज़ुबान के मारूफ़ स्कॉलर नूर अहमद मेमन साहब हमारे साथ हैं।
जी।
नूर साहब, शेख अयाज़ खे तव्हां छापियो बि ऐं शेख अयाज़ खे तव्हां पढ़ियो बि, शेख अयाज़ जा जेके फ़िक्री मुख़्तलिफ़ फ़ैज़ रहिया ज़िंदगीअ में फ़िक्र जे हवाले सां, उहे बि तव्हां ॾिठा। तव्हां मजमूई तौर ते शेख अयाज़ जी शाइरीअ खे सिंध जे लाइ ऐं असांजे हिन अदबी समाज जे लाइ कीअं था ॾिसो, कीअं था यादि कयो?
शेख अयाज़ जेको आहे उहो सिंध में जेके बुनियाद शाइरीअ जा शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाईअ विधा, उन जो ई तसलसुल आहे।
सही। हा।
ऐं सची ॻाल्हि इहा आहे त शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई असांजी सिंध जो न सिर्फ़ शाइर हो पर वॾो मुफ़क्किर ऐं मुस्लिह, सोशल रिफार्मर।
सही।
हुनजी सोशल रिफार्मेशन ते कम जी वॾी ज़रूरत आहे।
हम्म।
बुनियादी तौर ते हुन जेका सोशल रिफार्मेशन कई आहे इंसानी शख़्सियत साज़ी जी बि ऐं इंसानी मुआशरे जी बि, ऐं हू उन हवाले सां हिकिड़ा वॾा पाथ ॾेई वियो आहे ऐं हिकिड़ी वॾी तालीम ॾेई वियो आहे, हिकिड़ी वॾी सोच ॾेई वियो आहे, फ़िक्र ॾेई वियो आहे।
सही।
त उन खां बाद जेके बि असांजा शाइर आया आहिनि उन्हनि उनखे फॉलो कयो आहे ऐं उन्हनि उन जे तसवुफ़ खे सूफ़ियाणे रंग खे बि फॉलो कयो आहे। उन जे इंसानी बनी आदम इंसानियत जे लाइ आला इंसानियत जे लाइ जेको फ़िक्र आहे उनखे बि फॉलो कयो आहे ऐं उन जे क़ौमी फ़िक्र खे बि फॉलो कयो आहे ऐं इंसान साज़ीअ खे बि ऐं समाज साज़ीअ खे बि इन्हनि सभिनी पहलुअनि खे जेको आहे उहो फॉलो कयो आहे। ऐं शेख़ अयाज़ त उहो खुलियल नमूने सां जेको आहे उन जो इज़हार कयो पंहिंजे शाइरीअ में त माँ शाह लतीफ़ जो तसलसुल आहियाँ ऐं उन उन जे लाइ बेत चया जीअं अथसि भरसां तुंहिंजे भिट धणी झले बीठुसि झोल, भरसां तुंहिंजे भिट धणी झले बीठुसि झोल, ॾिनई ॿ टे ॿोल सखी मुंहिंजे साह खे।
सही। हम्म हम्म। वाह।
त हाणे इहो
ॿियो अयाज़ साहिब साईं घणा किताबनि जा जेको उनवान रखिया आहिनि, नाला रखिया आहिनि, उहे भिटाई जूं सिटूं आहिनि।
उहे भिटाईअ जे शाइरीअ मां इहा सॼी जेका आहे उहा इंस्पायरेशन आहे।
हा। हा।
त हाणे इहो जेको आहे मुसलसल तसलसुल आहे ऐं जेको कुझु भिटाई खे असां मञूं था अयाज़ उन जो तसलसुल आहे, उन खां अलॻि शइ जेको आहे उहो न आहे।
हम्म। सही सही।
इहो जेको अयाज़ खे दौरनि में विरायो थो वञे त पहिरियों दौर उन जो हिन क़िस्म जो हुयो ऐं पोयों दौर हिन क़िस्म जो हो। अयाज़ पहिरें ॾींहुं बि जेको आहे उहो सूफ़ी शाइर आहे, पहिरें ॾींहुं इंसान दोस्त शाइर आहे, पहिरें ॾींहुं इंसानियत जो शाइर आहे, बैनुल अक़वामियत जो शाइर आहे, क़ौमुनि जो शाइर आहे ऐं आख़िरी ॾींहंनि में बि उहो ई हो।
हम्म। हम्म। सही।
माण्हूअ में हिकिड़ी जेको आहे उहा इर्तिका थी थिए। हाणे अयाज़ जेको आहे, अयाज़ जो सभ खां वॾो कमाल इहो आहे त अयाज़ खे जेको दौर मिलियो आहे उहो ॼाण ऐं नॉलेज जो अञा वॾो दौर आहे, भिटाईअ जे दौर खां अञा वॾो दौर आहे।
सही। हम्म।
ऐं उन जो कमाल इहो आहे त उन पंहिंजे कंटेम्पररी दौर खे पढ़ियो आहे, जीअं पंहिंजे दौर जे सभिनी हमअसर शाइरनि खे पढ़ियो अथई, तॾहिं तीअं फ़िक्र जे हवाले सां, आइडियोलॉजीज़ जे हवाले सां, फिलासॉफी जे हवाले सां दुनिया जे सभिनी वॾनि फिलासफरनि खे, सभिनी वॾनि मुफ़क्किरनि खे, सभिनी वॾनि जेके आइडियोलॉजीज़ जा पेश कंदड़ आहिनि उन्हनि खे सभिनी खे हुन पढ़ियो आहे।
हम्म।
इन जे करे अयाज़ खे अञा पंहिंजे दौर में पंहिंजी पेशकश में आसानी ऐं सहूलियत थी आहे। हुन पंहिंजे दौर खे ख़ूब निभायो आहे।
सही।
ज़ाहिर आहे जॾहिं हुन खे ॼाण जा अञा वधीक ज़रिया मिलिया आहिनि त उन जो उहो सॼो कैनवास हुन कवर कयो आहे ऐं उन मां जेको आहे उहा इंस्पायरेशन वठी करे ऐं उहा पंहिंजे माण्हुनि ताईं पहुचाई आहे।
सही। हम्म।
इन जे करे जेको अयाज़ मुंढ में हो उहो बाद में बि आहे। तव्हां हुनजी मुंढ जी शाइरी जेको आहे उहा ॾिसो, पहिरियों किताब भंवर भरे आकाश जेको आहे उन जा माँ तव्हांखे ॿुधायां ॿ चारि शेर त उन मां सिधी सही ॻाल्हि जेको आहे उहा पधरी थिए थी पई।
साईं।
हुन जो सूफ़ियाणो रंग, पीती ड़े पीती प्याली असां प्रीत जी, बदले नशे नींह जे नियत ऐं नीति, हाराए जीती बाज़ी असां बिरह जी। हाणे हीउ जेको बिरह जी जेका आहे अलामत या तमसील या शराब या नशो या जेको आहे उहो नींह, नियत ऐं नीति, इहे सभु शयूं जेके आहिनि इहो असांजो सूफ़ियाणी जेको शाइरी आहे इहे सभु उन शयूं उन जो तसलसुल आहिनि।
हा हा सुहिणी ॻाल्हि ऐं सुठनि लफ़्ज़नि में तव्हां शेख अयाज़ जे फ़िक्र खे, शाइरी खे यादि कयो। ऐं डॉक्टर आलिया इमाम साहिबा असां सां गॾु आहिनि, असां उन्हनि तरफ़ वेंदासीं। डॉक्टर साहिबा, सिंधी ज़ुबान के अज़ीम शायर और उसी वक्त बयक वक्त वो उर्दू ज़ुबान के भी एक बहुत बड़े शायर, आलिम और मुफक्किर रहे हैं। आपका आ, उनके साथ बड़ा साथ रहा, उम्र का काफ़ी अरसा आपने उनके साथ बिताया भी और उनके फ़िक्र पे, उनकी शायरी पे आपने जो स्टडी की है, जो आपने जो लिखा है, आपने जो बोला है, वो भी हमारे लिए बाइस इफ्तिखार है। तो आज आप शेख अयाज़ को किस तरह, किन लफ्ज़ों में याद करेंगी, उनकी फ़िक्र को, उनकी शख्सियत को, उनकी शायरी को?
एक ऐसे माशरे में जहाँ जहल नारा जना और मस्त खरामा है, जहाँ दानिश्वरी सरबरहना है, जहाँ मोहब्बत मुफलिस के जनाजे की तरह तंग तारीक गलियों से निकलने पर मजबूर है, ऐसे हसरतनाक, ऐसे कर्बनाक हालात में शेख अयाज़ की याद को ताज़ा करना जहल के रेगज़ार में इल्म की जोत जगाना है।
बेशक,
दहकते हुए अंगारों में कदम रखकर अमन, मोहब्बत, सच्चाई के फूल खिलाना है। शेख अयाज़ एक महज़ एक फ़र्द नहीं है, महज़ एक शायर नहीं है,
बिल्कुल सही,
बल्कि वो सियासी, समाजी, तहज़ीबी, माशी तग़य्युरात के आईने में फ़िक्र शऊर और जज़्बे की सदाकत का सफ़र है, जो हर अहद के शऊर में लहू की तरह गर्दिश कर रहा है।
वाह वाह।
और उसकी बसीरत से करोड़ों चिराग सिंध में भी और बलूचिस्तान में भी और दुनिया में, बर्न में, में थी, हर जगह पर जल रहे हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह क्या है? बर्न में एक स्टूडेंट ने मुझसे सवाल किया था, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि ये हुस्न, ये रानाई, ये गर्मी, ये हरारत शेख अयाज़ के कलाम में आई कहाँ से? तो हुजूर वाला, शेख अयाज़ उन अज़ीमुल मर्तबत अदीबों और शायरों में हैं जिन्होंने गोशा नशीनी इख्तियार नहीं की,
सही।
कमरों में बैठ के शायरी नहीं की है, मैदान जिहाद में उतरे हैं, वहाँ से उन्होंने रोशनी ली है, वहाँ से उन्होंने ताज़गी पकड़ी है और इसीलिए उनके कलाम में इतना हुस्न और रानाई और गर्मी और हरारत है। शेख अयाज़ की बुनियादी वजह यह है कि वो एक बड़े अदीब की तरह अपने अहद के मुफक्किर भी हैं, मुफस्सिर भी हैं, मुज्तहिद भी हैं।
वाह।
और अब ये क्यों आया उनके अंदर, ये इज्तिहाद कहाँ से आ गया? वो इसलिए कि उनकी शायरी, उनका कलाम करोड़ों इंसानी जद्दोजहद के मोजज़ों का इत्र है। वो हारियों के जिहाद का और तमाम मेहनत कशों की जिहाद का हुस्न है।
सही।
वो कलम की आबरू है, वो किरदार की अज़मत का दूसरा निशान है।
बेशक बेशक।
देखिए, मैं अपने सिंध के जवानों को, जो इल्म दानिश के चिराग हैं और आप जैसे साहिबान फ़िक्र नज़र की जो मुझसे बेहतर तरीक़े पर इल्म रखते हैं, वहाँ तीन पहलुओं की तरफ इशारा करना चाहूँगी कि शेख अयाज़ ने इस माशरे को दिया क्या है फ़िक्री तौर पर। ज़बान का मसला अहम नहीं है, वो तो एक ज़रिया है, लेकिन फ़िक्री तौर पर कौम को वो कहाँ ले जाना चाहते थे, ये है उनकी बुनियादी वजह जिसकी वजह से ज़माना उनको सामने मोहब्बत का खराज, अकीदत के फूल, मेहर वफ़ा के गुलदस्ते नज़र करने में एज़ाज़ हासिल करता है। पहली बात, तीन तीन पहलुओं की तरफ मैं इशारा करूँगी और बस।
सही।
पहला, उन्होंने विजदान वगैरह की जो दुनिया बसाई गई थी उसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया और अक्ल के ऊपर ज़ोर दिया है। अक्ल का लफ्ज़ वो हमेशा एक तरह इस्तेमाल कहते थे कि ये सहरगाह यूनानिया है,
हम्म।
सहरगाह यूनानिया है, और उसी की रोशनी में उन्होंने ज़िंदगी के तमाम पहलुओं का अहाता किया।
सही।
इश्क जो है उनके नज़दीक कम नज़र फतवागर जो उसके ऊपर हर वक्त फत, तीर और नश्तर बरसाते हैं, उसके ख़िलाफ़ वो एहतजाज करते हैं।
हम्म।
फ़ारसी में पीर हिसामुद्दीन राशदी ने उसका तर्जुमा भी किया था। बेनुमाए रुख कि सैर गुलिस्तानम आरज़ू, ये महबूब से मुतासिर होके कह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
बेनुमाए रुख के सैर गुलिस्तानम आरज़ू, बेकुशाए लब के कंदे फरावानम आरज़ू, तुम ज़रा सा रुख दिखा तो दो, फिर मेरी नज़रों के सामने यहाँ से वहाँ तक गुलिस्तान खिल जाएगा।
वाह वाह वाह।
तुम अपने लब हिला तो दो, फिर यहाँ से वहाँ तक शहद ही शहद मेरे सामने आ जाएगा। इसका पीर हिसामुद्दीन राशदी ने तर्जुमा किया। ये है वो फ़िक्र जो तारीख़ के हवाले के आप इश्क के ऊपर पाबंदी लगाना जो है, ये तौहीन इश्क है, ये तौहीन मोहब्बत है। उसके लिए एक छोटा सा उनका है, मैं बागी हूँ, आप लोग बेहतर जानते हैं, बागी हूँ मैं, बागी हूँ तेरा ए मगरूर समाज, खून के आखिरी कतरे तक मैं लड़ूंगा तेरे साथ।
हम्म। मशहूर नज़्म है, हाँ मशहूर। वाह।
जिसका रास्ता तकते तकते बीती है ये रात, आएगा वो आएगा कब इश्क को हुई है मात। इश्क को तारीख़ में मात नहीं दे सकते हैं आप, कितनी ही कोशिश कर डालिए, कितने ही फतवे लगा दीजिए, लेकिन इश्क और मोहब्बत के ऊपर पाबंदी लगाना ज़िंदगी के ऊपर पाबंदी लगाना है, ज़िंदगी से बेजारी है।
वाह। हम्म।
इसलिए वो ये फ़िक्र है जो माशरे को दे रहे थे। दूसरा पहलू उनकी शायरी का ये है कि वो एक ऐसे समाज में सांस ले रहे थे और हम और आप उस समाज में सांस ले रहे हैं कि जहाँ एक तरफ क़हक़हे उगलते हुए ऐवान हैं, एक तरफ झिलमिलाती हुई ज़िंदगी है, गाड़ियों की कतारें हैं, यहाँ से वहाँ तक ज़िंदगी में क़हक़हे उगल रहे हैं, लेकिन तीन तरफ ना तराशीदा आरज़ुएँ हैं, ना दमीदा हसरतें हैं, झुलसे हुए होंठ हैं, गुरसिना निगाहें हैं, कटे हुए शाने हैं, शिकस्ता कमर है, जवानी खड़ी हुई आपकी राह तक रही है कि आप जवानी को क्या दे सकते। आखिर में एक जुमला कहती हूँ कि उसका पूरा, उसकी फ़िक्र एक इज्तिहाद और मुज्तहिद था वो अपने अहद का, सिर्फ यह है कि एहसास गम दिल का सिला है।
वाह।
उसकी पूरी शायरी, उसकी पूरी शख्सियत एहसास गमे दिल का सिला है। एक ऐसा एहसास जो सितमगरी की दहलीज़ पर हमेशा कत्ल हुआ है।
वाह वाह।
एक ऐसा एहसास जो सितमगरी की दहलीज़ पर हमेशा कत्ल हुआ है, लेकिन वही नकीब सहर बनता है। शेख अयाज़ शेख नकीब सहर है, वो तारीकी को काटेगा। इसीलिए हम और आप उसे मोहब्बत का खिराज, अकीदत के फूल, मेहर वफ़ा के गुलदस्ते नज़र करने के लिए मजबूर हैं। हम उन्हें मोहब्बत का सलाम पेश करें।
हाँ, बहुत शुक्रिया हाँ, डॉक्टर आलिया इमाम साहब। इंतहाई खूबसूरत अल्फाज में और मुफस्सल अंदाज़ में आपने शेख अयाज़ का जो फ़िक्र है, उनकी शायरी का जो सफ़र है, उसके हवाले से गुफ्तगू की। और हमारे साथ सिंधी ज़ुबान के नामवर शायर अदल सुमरो साहब भी हैं, हम उनसे बात करेंगे। अदल साहब, शेख अयाज़ सां तव्हांजो बि वरियनि जो साथ रहियो, नंढपण खां वठी, नौजवानी खां वठी, ऐं शेख अयाज़ खे हिकु शाइर जी हैसियत सां अव्हां कीअं था ॾिसो ऐं शेख अयाज़ खे हिकु शख़्स जी हैसियत सां, हिकु दोस्त जी हैसियत सां, हिकु वॾे जी हैसियत सां अव्हां कीअं ॾिठो, उहो तव्हां खां पुछणु चाहींदासीं।
ख़ुशीअ जी ॻाल्हि आहे त असां अॼु शेख अयाज़ ते ॻाल्हाए रहिया आहियूं ऐं हू हुजनि हा त अॼु सौ साल हुन जो जनम ॾींहुं जनम ॾींहुं मल्हायूं हा हुनजी मौजूदगीअ में। बहरहाल सभिनी दोस्तनि ॻाल्हायो, हू हिकिड़ो वर्सटाइल शाइर हो। तव्हां ॾिसो त हुनजी सभिनी हुनजी जेका इनफ़रादियत आहे उहा पंहिंजे दौर ते हावी आहे।
सही
जीअं सभिनी दोस्तनि चयो त शाह लतीफ़ जे तसलसुल में हुन उन साॻिए फ़िक्र खे, इंसान दोस्तीअ वारे फ़िक्र खे, सिंध वतन दोस्ती वारे फ़िक्र खे अॻिते खणी वधियो।
सही सही
त जेकॾहिं असां हुनखे लाइफ खे ॾिसूं था या ज़िंदगी जो तजिज़ो था कयूं त हुनजी कमिटमेंट जेका आहे उहा सॼी शाइरीअ सां आहे। हुन ईअं हिकिड़ा अहिड़ा दुनिया में अहिड़ा शाइर घटि हूंदा आहिनि।
सही
त मिसाल त हुनजी मुकमल कमिटमेंट, हुन खां जॾहिं पुछियो थो वञे त बाबा तुंहिंजी वाबस्तगी कहिड़ी आहे, त हू चए थो मुंहिंजी सभ खां पहिरीं जेका वाबस्तगी आहे पंहिंजी Takhleeq सां आहे।
सही।
माँ मुंहिंजी जेका डेडीकेशन सॼी Takhleeq सां ई आहे। तव्हां ॾिसो त हू इल्म किताब सां जॾहिं पढ़े थो, अॼु डायरी में लिखे थो अॼु मूंखे फलाणो किताब पढ़णो आहे, उन उन शाम जो जेकॾहिं को वेझो दोस्त बि अचे थो उन सां नथो मिले, चए थो अॼु त फलाणो अॼु मूंखे पास्तरनाक खे टाइम ॾिनल आहे, अॼु दोस्तोवस्कीअ खे टाइम ॾिनल आहे, तव्हां सां नथो मिली सघां।
हम्म हम्म
त इहा इहा शाइरनि में असांखे घटि थी मिले ऐं उन शाइरीअ सां इश्क जे करे उनखे तकलीफ़ूं बि तमामु घणियूं आयूं।
सही।
माना उनखे सदमा, उनखे जेके तकलीफ़ूं तव्हां ॾिसो त कंहिं बि शाइर खे एतिरियूं कोन मिलियूं आहिनि, पर हुन पंहिंजी कमिटमेंट सां, पंहिंजी वाबस्तगीअ सां उहे शयूं उहो उन्हनि उन्हनि सां क़ाइमु रखियो। माँ जो अॼु आहियाँ ॿ सौ साल अॻे माँ जो अॼु आहियाँ ॿ सौ साल अॻे मूंखे ईअं लॻे हीअ न टही मुंहिंजी।
वाह।
माना हू माज़ीअ जो शाइर हाल जो ईंदड़ वक़्त जो शाइर आहे।
हम्म हम्म।
चए थो त ॿ सौ साल माँ अॻिते आहियाँ। अॼु जे
पर शेख अयाज़ साईं ईअं बि चयो आहे न त माँ जेको आहे मुस्तक़बिल जे बि मुस्तक़बिल जो शाइर आहियाँ ऐं ईंदड़ ज़माना मूंखे परखींदा।
मुस्तक़बिल शाइर आहे। हा त हिन में हिन बेत में बि तव्हां ॾिसो त ईअं ई ज़ाहिर आहे त ॿ सौ साल अॻिते आहियाँ।
हा।
त माना मूंखे ईअं लॻे थो त हीउ जेको जेका जनरेशन आहे इहा मुंहिंजी टही आहे ई कान।
सही।
ऐं शुरू खां वठी आख़िर ताईं कारियूं रातियूं बिस्तरो बीमारीअ बोझो पोइ बि उथां छो जो जीउ चए थो वेही लिखां।
हम्म। वाह।
माना डॉक्टर हुनखे झलनि था त बाबा तव्हां जेको आहे हार्ट अटैक थियो आहे थियो आहे त तव्हां बिस्तरे ते बीमारी जे बिस्तरे ते Takhleeq न कयो।
हम्म।
पर हुन डॉक्टर सां मुख़ातिब थिए थो बाबा जेकॾहिं तव्हां मूंखे लिखी ॾियो त जेकॾहिं माँ न लिखंदुसि त माँ बची वेंदुसि, इहा त का ज़मानत आहे ई कान न त माँ Takhleeq छॾे ॾियाँ।
हा।
इन करे हुन जी आख़िर ताईं उन में ॾिसो त तव्हां पंहिंजी तख़लीक़ुनि सां हुनजी सचाई आहे।
सही।
आख़िर घड़ीअ ताईं बि हू उहो पंहिंजो वक़्तु अजायो नथो वञाए। पंहिंजी ऐं शख़्सी लिहाज़ खां बि तव्हां ॾिसंदव उन में हिकिड़ी माँ त तमामु घणो वेझो रहियुसि, मुंहिंजी ख़ुशकिस्मती आहे इहा जेके पंहिंजे दौर जे वॾे शाइर जी माना सोबत नसीब थी। कॾहिं कॾहिं हुन ते इहो इहो बि इल्ज़ाम लॻंदो हुयो, छाकाणि त तव्हां शख़्सी तरह सां सवाल कयो त हू तकबुर करे थो।
हम्म हम्म।
तकबुर न आहे। मूं हुनखे पुछंदो साईं तव्हां माण्हू ईअं चवंदा आहिनि त तव्हां वटि तक न मूं चयो तकबुर न आहे, मूं वटि ख़ुद एतमादी आहे, मुंहिंजी पंहिंजी Takhleeq ते जेको आहे भरोसो आहे।
सही। वाह।
मूं चयो मेहंदीअ खेत खे उथी फुटी पओ, ईअं कोई शाइर नथो चई सघे।
हम्म हम्म हम्म।
मेहंदीअ जे खेत खे चए त तूं फुटी पओ, मूं चयो मेहंदीअ खेत खे उथी फुटी पओ, मूंखे केई सौ रता घुर्जनि हथड़ा।
हम्म हम्म।
इहो तारीख़ में तव्हां ॿुधायो अहिड़ो तख़लीक़कार ईअं चई सघे थो कंहिंखे त माना ऐं क्लेम बि करे थो मूं खोंभा पाराया ॿ गुण ॿोलीअ खे, मूं जीअं केरु चवे ॾोहीड़ा हिन ॾेह जा।
वाह वाह। वाह। हम्म। वाह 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 वाह।
त हिकु इहा ख़ुद एतमादी आहे, तकबुर न आहे।
बिल्कुलु बिल्कुलु।
ऐं हुनखे वाक़ई इहो हक़ पुॼे पियो त हू ईअं चई सघे, छाकाणि त हुन ईअं करे ॾेखारियो।
हम्म।
ऐं पंहिंजी ॿोलीअ खे हुन चयो त माँ किथां न को सुघड़नि खां होॾो होॾो लफ़्ज़ फ़िरे माँ तुंहिंजा तुंहिंजे तोखे सिंगारियो आहे।
हम्म।
ऐं उहो एॾो वॾो पंहिंजी ॿोलीअ खे पंहिंजी शाइरीअ खे जेको रुतबो ॾेई वियो आहे त माँ सम्झां थो इहे वरियनि वरियनि खां पोइ हिकु अहिड़ा ट्रेंड सेटर शाइर थियनि था।
हा।
ऐं ईअं न आहे हर कंहिंजी अज़मत आहे तारीख़ में, सचल सरमस्त जी अज़मत आहे पंहिंजे फ़िक्री हवाले सां।
बिल्कुलु।
ऐं ॿियो वरी हिकिड़ा शाइर अहिड़ा आहिनि जेके पंहिंजे मौज़ूआती हवाले सां सुञाता वेंदा आहिनि। मिसाल को वरी कंहिं मिसाल बरदो सिंधी आहे त गीत जो वॾो शाइर, को ग़ज़ल जो वॾो शाइर, को पर शेख अयाज़ हर सिनफ़ जो शाइर आहे।
हम्म हम्म। हर सिन्फ़ ते लिखियो आहे।
जंहिं सिनफ़ खे हुन छुयो उन सिनफ़ खे हुन अमरता बख़्शे छॾी।
हम्म हम्म। ऐं हिकु हिकु सिन्फ़ जा अलॻि अलॻि किताब ॾिना किताब ॾिना हा।
हा हर कंहिंजा अलॻि अलॻि किताब, वाइन जो अलॻि किताब आहे, नसरी नज़म जा अलॻि किताब आहिनि, तराइल जो अलॻि किताब आहे। इहो कहिड़े बि शाइर खे नथो मिले। ऐं नसरी नज़म जहिड़ी सिनफ़ खे हुन एॾी अमरता बख़्शी ऐं बेत जहिड़ी क्लासिकल सिनफ़ शाह लतीफ़ खां पोइ माण्हुनि चयो त कोई नथो लिखी सघे, शाह लतीफ़ बसि दंग करे वियो, हाणे ज़रूरत न आहे।
हम्म।
पर हुन जदीद आहंग जदीद ॿोलीअ सां हम आहंग थी करे जदीद क़िस्म जा बैत लिखिया। हुन जी लुग़त पंहिंजी आहे, हुन शाह लतीफ़ जी लुग़त कान खई, पर हुन पंहिंजे जदीद अंदाज़ सां बैत जी सिनफ़ खे किथे पहुचाए छॾियो, नसरी नज़मनि खे हुन किथे पहुचाए छॾियो।
सही। हा। वाह।
त एॾो वॾो वर्सटाइल शाइर आहे, उन ते माना हिन महदूद टाइम में त घणो ॻाल्हाए नथो सघिजे, हिते जेतिरो ॻाल्हाइजे।
ॻाल्हाए नथो सघिजे। ऐं उनजी शख़सियत जूं एॾियूं सारियूं ख़ूबियूं आहिनि ऐं उन जी शख़सियत जा एतिरा सारा रुख आहिनि जो हिन मुख़्तसर कचहरी में मुमकिन ई न आहे पाण उनजो अहातो करे सघूं।
हा हा बिल्कुलु हा।
ऐं यकीनन शेख़ अयाज़ सिंधी ॿोलीअ जो हिकिड़ो ट्रेंड सेटर शाइर आहे जंहिं सिंधी ॿोलीअ खे खोंभा वॻा पाराया। ऐं अव्हांजी महिरबानी अदल साहिब। डॉक्टर फ़हीम शनास काज़मी साहब, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपने बहुत ही मोहब्बत से और बहुत ही मेहनत से शेख अयाज़ की जो उर्दू शायरी की मुख्तलिफ़ कुतुब हैं उनको मुरत्तब किया है, नए सिरे से तरतीब दिया है और वो सिंध हुकूमत के सकाफ़त के महकमे की जानिब से वो शाया हुआ। तो ये अयाज़ शनासी के हवाले से ये काम करते हुए आपने क्या महसूस किया और अयाज़ की जो उर्दू शायरी है उसको आपने किस सतह पर, उस किस अंदाज़ में पाया?
सिंधी अदबी अदब से ताल्लुक़ तो बहुत पुराना है,
सही। हम्म।
एटी टू से, बयासी से हम कह सकते हैं कि हम अदब, सिंधी अदब भी पढ़ रहे थे, सिंधी अदबी संगत की नशिस्तें अटेंड करते थे।
हम्म।
तो शेख अयाज़ का नाम हमारे लिए अजनबी नहीं था। मैं समझता हूँ शाह लतीफ़ के बाद अगर हम देखते हैं तो शेख अयाज़ ने जो शायरी की है वो इतनी बड़ी शायरी है, ऐसी फितरत से जुड़ी हुई शायरी, और फितरत कभी नहीं मरती।
हम्म। सही।
अब देखें फितरत हमेशा ज़िंदा रहती है। शाह शेख अयाज़ की शायरी फिर फितरत की तर्जुमान बन गई और उन्हें अंदा अच्छा वो अपना तकाबुल कभी भी आम शायरों से नहीं करते थे, या फ़ानी को ललकार रहे हैं, या सादी से बात कर रहे हैं, या हाफिज़ से बात कर रहे हैं, या कभी रूमी से बात कर रहे हैं, या गालिब से भी आगे खुसरो से बात कर रहे हैं।
वाह वाह। हम्म हम्म। हाँ। हम्म
तो ये क्या है? ये मकसद उनका जो हीरो था या उनके अंदर का जो आदमी था वो इतना खुद एतमाद था और अपने आप को इल्म की उस सतह पे जान रहा था, समझने की कोशिश कर रहा था कायनात को जिस सतह पे रूमी है।
हम्म। हम्म
और आज देखें सारी कायनात रूमी रूमी कर रही है।
हम्म।
आज शेख अमीर खुसरो को याद करते हैं तो हम समझते हैं कि बड़ा आदमी इब्तदा से ही बड़ा होता है, उसके फ़ैसले, उसके चलने का अंदाज़, उसके लिखने का अंदाज़, गुफ्तगू का अंदाज़।
जी हम्म हम्म।
और सर ने एक अच्छी बात की कि जितनी अच्छी शायरी है शेख अयाज़ की, इतनी अच्छी उसकी नसर है।
सही। यकीनन डॉक्टर फ़हीम शनास काज़मी साहब, शेख अयाज़ जितने बड़े शायर हैं, थे तो मैं कभी नहीं कहूँगा, वो हैं आज के, कल भी सिंधी ज़ुबान के, उर्दू के बड़े शायर थे, आज भी हैं और आने वाली कई सदियों तक उनका नाम और उनकी शायरी का जो सिक्का है वो चमकना ही है।
हैं बिल्कुल।
और उसी पाए के वो नसर नवीस थे। नसर में उन्होंने मुख्तलिफ़ शोबों में जो काम किया है, तहक़ीक़ के हवाले से, तनकीद के हवाले से, और अपनी जो सवानेह लिखी है या जो ख़ुद नविश्त लिखी है उन्होंने, या उन्होंने जो जदीद सिंधी शोरा पर जो दीबाचे लिखे हैं उनकी शेरी कुतुब के, वो भी एक बहुत बड़ा अहम और बड़ा काम है। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
बहुत शुक्रिया।
यकीनन मौज़ू इतना वसी है, अयाज़ शनासी इतना बड़ा और इतना
बेशक।
गहरा मौज़ू है जिस पे हम घंटों बात कर सकते हैं, और जहाँ इतने बड़े लोग मौजूद हों तो बातें यकीनन फूलों की तरह महकती रहेंगी। लेकिन हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम को पहुंच रहा है। मैं आपका बहुत बड़ा ममनून कि आप आए और हमारे इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी। डॉक्टर आलिया इमाम साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया और शेख अयाज़ एक बड़े शायर को आपने याद किया, उनकी फ़िक्र को आपने याद किया। डॉक्टर फ़ातिमा हसन साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। और इस तरफ साईं यूसुफ शाहीन साहब, तव्हांजी तमामु घणी महिरबानी जो तव्हां आयो ऐं असांखे वक़्तु ॾिनव ऐं सिंधी ॿोलीअ जे अज़ीम शाइर शेख अयाज़ खे पंहिंजे दोस्त खे तव्हां यादि कयो। नूर अहमद मेमण साहब, तव्हांजी महिरबानी जो तव्हां असांखे वक़्तु ॾिनो। अदल सुमरा साहब, तव्हांजी महिरबानी जो तव्हां असांजे प्रोग्राम में आयो। ऐं मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सिंधी ॿोलीअ जे अज़ीम शाइर शेख अयाज़ खे संदसि जनम ॾींहं जी निस्बत सां शेख अयाज़ जो सौवों जनम ॾींहुं पाण मल्हाए रहिया आहियूं ऐं मुख़्तलिफ़ सूरतुनि में मुख़्तलिफ़ इदारनि पारां मुख़्तलिफ़ सतहुनि ते शेख अयाज़ खे यादि कयो पियो वञे। ऐं इन्हीअ सफ़र में यादि ऐं मोहबत जे इन सफ़र में पाकिस्तान टेलीविज़न कराची मरकज़ सिंधी ॿोलीअ जे अज़ीम शाइर शेख अयाज़ खे यादि कयो ऐं इन्हीअ यादि ते अॼोको प्रोग्राम पंहिंजी पुॼाणी ते पहुची रहियो आहे। मां तव्हांजो मेज़बान अमर इक़बाल तव्हां खां मोकिलायां थो। साथ सदाईं सलामत रहे।